आखिर क्यों आज भी आना चाहते हैं लाहौर के लोग हिंदुस्तान में, और क्या हुआ जब लाहौर हुआ हमारे भारत से अलग। तो भाई 1947 के बंटवारे की बातें आपने कहीं सुनी होगी, कहीं देखी होगी और कहीं पर पढ़ी होगी, लेकिन इससे कहानी पसंद है तो एक फिल्म लेकर आ रही है जिसमें फिल्म की सच्ची कहानी आपके होश उड़ा देगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं 1947 फिल्म के बारे में जिसकी स्टोरी इंडिया और पाकिस्तान के बंटवारे की रहने वाली है, जिसमें हमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब की असली सच्चाई देखने को मिलेंगी। मतलब 1947 के दंगे क्यों शुरू हुए थे, किसने शुरू किए थे और ख़त्म कैसे हुए थे, ये सब हमें इसी फिल्म में देखने को मिलेगा। ये फिल्म एक देशभक्ति फिल्म होगी जो घूसबम के साथ साथ एंड में आंखों में पानी भी ला देगी। और आपको बताना चाहूंगी फिल्म में सनी पाजी एक बार फिर एक सरदार जी का रोल करने वाले हैं, जिसमें दिखाया जाएगा कि वो कैसे लाहौर से हिंदुस्तान वापस आए थे और उन्होंने उन दंगों में कैसे हिंदुस्तानियों को मरते बचाया था। मतलब सनी देओल कहा है कि ऐसा कैरेक्टर होगा जो अपने देश के लिए कुछ भी कर सकता है। और बात करें lahore 1947 मूवी की स्टार कास्ट के बारे में तो आपको बता दूं इस फिल्म में अब बहुत बड़ी स्टार कास्ट कराएगी, जिसमें सनी देओल के साथ साथ Tabu, Juhi Chawla, Shilpa Shetty and Shabana Azmi main lead role में नजर आएगी। और कहा गया कि इस फिल्म में आमिर खान एक स्टैंडर्ड कैमियो में नजर आएंगे और इन्हीं के साथ मिथुन दा और विक्की कौशल भी फिल्म में जबरदस्त कैमियो में दिखाई देगी। फिल्म को राजकुमार संतोषी डायरेक्ट कर रहे हैं, जिन्होंने इससे पहले सनी पाजी के साथ दामिनी, घातक, घायल जैसी खतरनाक एक्शन फिल्में बनाई हैं। और इसी के साथ lahore 1947 फिल्म में ए आर रहमान का शानदार म्यूजिक सुनने को मिलेगा। यानी फिल्म की कहानी से लेकर स्टार कास्ट और म्यूजिक तक सब धमाकेदार होने वाला है। फिल्म की शूटिंग अभी चल रही है जो लगभग दिवाली तक चलेगी। जी हाँ, ये एक बहुत बड़ी फिल्म होगी जिसको बहुत बड़े लेवल पर बनाया जा रहा है। और ये कंफर्म है कि lahore 1947 फिल्म को 15 अगस्त 2025 को रिलीज की जाएगी। और साथ ही सनी देओल इस साल बाप, सूर्या एंड सफर फिल्म में दिखाई देंगे, जो कि सभी बड़ी एक्शन फिल्में हैं। तो आप लोग सनी देओल की lahore 1947 फिल्म को लेकर कितने एक्साइटेड हो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और भी ऐसी ही अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।